अमर रोज दफ्तर से अपने घर आते हैं, दिन फर काम और टेंशन से जूच कर, घर आते ही अपनी भडास निकालते हैं अपनी परिवार पर, पस आज काम जल्दे खत्म हो गया, अब आराम से जाकर मैच देखूंगा, तेकल जाता हूँ इससे पहले कि बॉस के नजर में आ ज अमर, कल जो रिपोर्ट फाइल करनी है, उसमें लास्ट मिनिट चेंजिस आया है, आज जाने से पहले अपडेट कर देना, अब अब अब, सर, आज जल्दी जाना जरूरी है, बेटे को स्कूल के जरूरी सामान खरिदने ले जाना है ना, अब जब तक तुम पहुचेगे, म मान कर फिर काम में लग जाते हैं, किसी तरह मन मार कर काम खतम करते हैं, और चीड़-चीड़े मन से घर पहुचते हैं, दिशा, जल्दी से खाना लगा दो, इंडिया की बैटिंग खतम होने वाली है, बहुत दे लेट करवा दिया, अरे इतनी देर से आया हूँ, तोड़ी जाकर आया हूँ, अब जाओ जाके फिर हम वो कर लो, कर स्कूल भी जाना है न, तो मैं उट जाओंगा, लेट नहीं करूंगा, अभी मेरा शो चल रहा है, मुझे देखना है, अरो समझ नहीं आ रही बात एक बार मैं, एक थपर देके समझाओ क्या, रिमोट दे और सोने जा सोनो रोते हुए ममी के पास जाता है, और अपने पापा की शिकायत करता है, लीशा उसे पुछकार के एक और बेड्रूम में ले जाकर सुला देती है, मैं डाटती हूँ पापा को, तू सोजा, अभी ठीक है पिठा? नेहा खाने की ठाले लेकर अमर के पास पहुंचती हैं और मेज पर रखती है, अमर टीवी में डुबा हुआ है और बिना देखे ही खाने लग जाता है, नीशा सामने बैठे उसे घूरे रहती है, कुछ तेर में अमर ये समझता है और उसे देखने लगता है, और इशारे मे पूछता है कि क्या बात है ये कोई तरीका है सोनू पे चिलाने का अभी रुको इनन खत्म होने दो अमर खाने लग जाता है और मैच देखता है आकरी बॉल होने के बाद वो नीशा के तरफ दीखता है अरो नीशा पानी दे दो जरा नीशा थाली की बाजू में रखी ग्लास पर इशारा करती है अमर उठा की पानी पिता है अब बिलो बच्चा है सुनू एक बार तुम मिलते हो दिन बर में रात को और फिर वो अपने पापा की डाट सुनके सूचा है अरे बच्चा है तो बात सुननी चाहिए न उसे मेरी जवाब दे रहा था अरे दिन बर के बाद आया हूँ इतना काम किया बास के नकरे छेले और घर आओ तो बेटा दास करे और साली पड़ास घर आकर घर वालो पर निकालो अरे तुम क्या बोल रहे हो मुझसे ऐसे तुम भी तो सारा दिन साथ रहती हो डाट तीपी तो हो से बता रहा था वो मुझसे अभी कुछ दिन पहले ही डाटा था ना तुम्हें हाँ मुझे अभी सोने के पहले बता रहा था अमर फिर से टीवी देखने लगता है और निशा उसे कुछ सेकंड्स में वो उठके जाने लगती है दर्वाजे तक पहुची होती है कि अमर कहता है अरे सुनो तो चाय बना देना एक कप नहीं निशा दर्वाजा पीटके चली जाती है और अमर देखता रह जाता है अगली सुबा निशा किचन में सोनू का चेफिन पैक करके उसे देती है सोनू नाश्ता कर रहा है अमर पीछे से तयार होकर आता है और खाली चाय का कप टीबल पर रखता है अमर उसे बहा मत रखो अभी साफ की है दाग लग जाएंगे हरक क्या हुआ तुमको रोज तो यहीं रखता है पर आज से नहीं रखना है चलो उठा के सिंग पे रखो अमर उसे उठा के सिंग में रखने जाता है तभी निशा कहती है अरे अरे धोकी सोनू हस देता है अमर उन दोनों को देखता है और कब धोकी वहाँ से चला जाता है निशा सोनू को देखती है और आँख मार देती है चलो, अब ऐसना बढ़, स्कूल जाओ और ध्यान देना, सब पूछेंगे दिन में सोनू मू बना लेता है, सब अपना दिन बिता कर रात में फिर एक साथ आते हैं आज अमर घर जल्दी पहुँच गया है और टीवी के सामने पसार के बैठ जाता है पीछे से दर्वाज खुलने की आवाज आती है, खिल खिलाते हुए सोनू अंदर आता है सीधे टीवी रूम के अंदर और अमर को बैठा देख चौंच जाता है पीछे से कमरे में निशा भी आती है सोनू, हाथ पर दोगी, कबड़े बदल लो, चलो जाओ सोनू कमरे से बाहर चला जाता है अरे निशा, ज़रा एक कब चाए क्या हरवक्त चाए, नहीं है दूद घर में अरे, दूसरी बाहर ही तो मांग रहा हो ना दूद वाले को बोला था, दूद एक्स्ट्रा एक लिटर लेकर आना वो एक लिटर कम लेकर आया आज तुमको चाए में ही मिलेगी खेर बना दिये पूरे दूद की अरे, दूद वाले के गलती के लिए मुझ पर के चिड़ रही हो मैंने क्या किया तुम भी तो यह ही करते हो ना ओफिस में किसी की गलती हो तो घर आके चिकते हो चाई पिनी है तो दूद लाना पड़ेगा नीचे से अरे, पर तुम नीचे से ही आई ना मैं भूल गई, तुम भी तो नीचे से आए मीशा कमरे से बहा जाती है और सोलू अंदर आता है वो अमर को देखता है, फिर कुछ बोलता नहीं है अरे, क्या हुआ सोलू मेरा टीवी देखने का टाइम है अभी आज रात को देख लेना देखो आपना परेशान मत करो आज ऐसी ठीचे से डाच सुनगी है अब आपकी ने सुनने वाला अच्छा, क्यो राता ठीचे ने क्योंकि मेरा प्रोजेक्ट इनकंप्लिक था आपने सामन लाकी ने दिया और आपकी बज़िसे सो बस्ती लगे मेरे पे अब आप जाओ सोलू टेबल पे रखा रिमोट उठाता है और चैनल बदल के बैठ जाता है अरे, ये क्या तरीका है बात का निका अमर उठके दूद लेने चला जाता है कुछ देर में लटके वो चुपके से नीशा और सोनू को तीवी देखते हुए देखता है और किचम में चला जाता है पेन कप चाय बनाकर वो तीवी कमरे में पहुचता है हज मेरे हाथ की चाय पिलो इस बड़ले बरताव को देख के नीशा और सोनू चौक जाते है अपना कप उठा कर चाई पीने लगता है अमर एक बैग निकाल की सोनू की तरफ पढ़ाता है इसमें क्या है? प्राजिक का सामान और गिफ्ट हम लगता है पापा दूर लेने गए और गुस्या छोड़के आगे कैसी है सोनू के पापा की हाथ की चाई? स्वीट स्वीट पिलकूर ममी की तरह और पापा की तरह नहीं? पापा की तरह कड़क है स्वीट पेटा अब समझ गया कि आफिस पर कुछ भी हो उसे आफिस तक ही रखूंगा प्रामिस निशा और सोनू को गले लगा लेता है और उस दिन के बाद कभी घर की चिंता दफ्टर में नहीं गई और ना दफ्टर का टेंशन घर में आया